दोस्तों, आज मैं आपको आपके फ़ोन की कॉलिंग से जुड़ी कुछ ज़रूरी बातें हैं जो कि मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है और आपके लिए इम्पोर्टेंट भी है और आपके लिए यूज़फुल भी, ठीक है। तो ये सेटिंग आपको बेसिकली मिलेंगी कहाँ पे और ये सेटिंग एक्चुअली है कौन सी और आपने एक्टिवेट कैसे करनी है, डीएक्टिवेट कैसे करनी है, मैं आपको यहाँ पे पूरा डिटेल में बताऊँगा। तो मेरा वीडियो आपने यहाँ पे पूरा ध्यान से देखना है। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech Channel. आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमारा फीचर क्या है? तो सबसे पहले हमारा फीचर ये है कि जब आप कॉल करते हैं, डायलिंग पैड पे आते हैं, किसी को कॉल करते हैं, ठीक है, तो कॉल करते टाइम आप कॉलिंग स्क्रीन को रोटेट कर सकते हैं, लेकिन नहीं होती है। फॉर एग्जांपल मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ठीक है। चलिए मैं यहाँ पे कॉल कर रहा हूँ। जब मैं इसे इस तरह से रोटेट करूँगा तो मेरी स्क्रीन रोटेट नहीं होगी, नहीं हो रही ना। तो मैं आपकी कॉलिंग स्क्रीन को रोटेट कर सकता हूँ। वो कैसे, आपने क्या करना है, आपने नोटिफिकेशन पैनल को नीचे करना है, फिर आपने यहाँ पे एक ऑप्शन फाइंड आउट करना है, वो कौन सा है, ठीक है, वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। वो हमारा पोर्ट्रेट मोड, इसको आप ऑन कर देंगे। ऑन करने से क्या होगा, आपकी फिर भी कॉलिंग स्क्रीन रोटेट नहीं होगी। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, मैंने ऑन कर दिया, ठीक है। फिर से मैं कॉलिंग वाले ऑप्शन में जा रहा हूँ, फिर से मैं कॉल कर रहा हूँ, लेकिन मेरी कॉलिंग स्क्रीन अभी भी रोटेट नहीं हो रही है। तो एक्चुअली ये होगी कैसे, वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ठीक है। आपने फिर से नीचे करना है, स्क्रॉल डाउन, अपने नोटिफिकेशन पैनल को रोटेट, ऑटो रोटेट पे यहाँ पे क्लिक करना है अपने आप, या फिर लॉन्ग प्रेस करना है, ठीक है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। तो आपने नीचे वॉइस कॉल स्क्रीन को यहाँ पे ऑन कर देना है, सिंपली कर दिया, फिर डन पे क्लिक कर देना है। फिर आपने यहाँ पे कॉलिंग स्क्रीन जाना, फिर आपने यहाँ पे कोई कॉल करनी है, ठीक है। अब हम स्क्रीन को इस तरह करते हैं तो रोटेट हो गई ना। तो ये थी हमारी पहली ट्रिक, ठीक है। तो इस ट्रिक से आप अपनी कॉलिंग स्क्रीन को रोटेट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट ट्रिक, जो नेक्स्ट ट्रिक है ना, उससे आप अपने फ़ोन की इनकमिंग कॉल को लॉक कर सकते हैं, मतलब कि पैटर्न, फिंगरप्रिंट, लॉक पिन कुछ भी लगा सकते हैं। तो उसके लिए क्या करना होगा आपको, उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत होगी इनकमिंग कॉल वाली, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। तो ये वर्क कैसे करती है मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो ये वर्क करेगी, आपने सिंपली इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपने इसे ड्रॉ ओवर अदर ऐप्स को यहाँ से इनेबल करना है, रीड फ़ोन स्टेटस को यहाँ से इनेबल करना है, lock set pattern, set lock pattern, यहाँ पे अपने पैटर्न रखना चाहते हैं या पिन रखना चाहते हैं तो मैं यहाँ पे पैटर्न रखूँगा, ठीक है। यहाँ पे फिर इनेबल लॉक कर देना है। उसके बाद जब आपको कॉल आएगी तो आपकी कॉलिंग स्क्रीन यहाँ पे लॉक्ड हो जाएगी। आपको पैटर्न डालना होगा तभी वो कॉल जो है पिक होगी, अदरवाइज़ कोई भी आपकी फ़ोन को उठा नहीं पाएगा। ये हमारी सेकेंड सेटिंग, ठीक है। ये आप खुद ट्राई कर लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन है, ठीक है। उसके बाद उसके बाद आपको सेटिंग बताऊंगा, जैसे कि आप किसी को, आप किसी को मतलब आपका नंबर कोई किसी ने फॉरवर्ड किया हुआ है तो आप पता कैसे लगाएंगे। तो आप डायलिंग पैड पे जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे आपने, अगर आप नंबर फॉरवर्ड करना चाहते हैं, पहले आपको मैं बताता हूँ आप नंबर फॉरवर्ड कैसे कर सकते हैं, वो भी कोड यूज़ करके। अपने फ़ोन का कोड यूज़ करेंगे तो और नंबर फॉरवर्ड हो जाएगा। मैं करूँगा स्टार टू वन, ठीक है, फिर स्टार, फिर मैं यहाँ पे कोई नंबर डालूँगा, ठीक है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मैंने ये नंबर डाल दिया, ठीक है, तो नंबर आप देख सकते हो। फिर मैं यहाँ पे हैश लगाऊंगा, फिर इसे डायल करूँगा, ठीक है, फिर मैं इसे डायल करूँगा तो आप देखते रहिए यहाँ पे देखते हो कॉल फॉरवर्डिंग, ठीक है, आपकी कॉल यहाँ पे फॉरवर्ड हो चुकी है, ठीक है। आप इसे आप तो मतलब आपको पता कैसे चलेगा कि आपकी कॉल फॉरवर्ड हुई है, फिर से आपने यहाँ पे कोड डायल करना है। तो बेसिकली अगर आपका नंबर किसी ने, आपका नंबर पे किसी ने कॉल फॉरवर्ड की हुई है तो आपको पता कैसे चलेगा कि की हुई है या फिर नहीं की हुई है, ठीक है। तो उसके लिए आपको यहाँ पे कोड डायल करना होगा, स्टार टू वन, सॉरी आपने स्टार हैश टू वन हैश, ठीक है, फिर आप डायल करेंगे यहाँ पे। फिर डायल करने के बाद आपको यहाँ पे पता चलेगा कि आपकी कॉल फॉरवर्ड हुई है या नहीं हुई है। देख सकते हो voice not forward, date not forward, data sorry, fax, S M S, synchronization, pocket, pad, कोई भी चीज़ आपकी यहाँ पे फॉरवर्ड नहीं है। जैसे कि मैंने पहले कॉल फॉरवर्ड की थी, वो गलत नंबर पे की थी, तो आप जिसकी सिम है ना, आप उसी नंबर पे आप फॉरवर्ड कर सकते हैं। एयरटेल की तो एयरटेल के नंबर पे, बी एस एन एल की है तो बी एस एन एल के नंबर पे, जियो है तो जियो के नंबर पे, ठीक है। तो अब पता चल गया हमें कि कोई भी कॉल यहाँ पे फॉरवर्ड नहीं हुई है। अब मैं आपको कुल मिला के बताऊंगा कि आपने अपनी कॉल फॉरवर्डिंग जितनी भी हुई है ना, उन सबको इरेज कैसे करेंगे हो। उसके लिए भी आपको यहाँ पे कोड लगाना होगा। वो कोड लगाएंगे तो आपके डिवाइस में जितनी भी कॉल फॉरवर्डिंग होंगी सभी इरेज हो जाएंगी। वो कौन सी है, ठीक है, double hash two one hash, ठीक है, ये कोड आपने डायल करना है। फिर उसके बाद आपने यहाँ से क्लिक कर देना है, ठीक है। तो आपके डिवाइस में जितनी भी कॉल फॉरवर्डिंग होंगी सभी यहाँ पे इरेज हो जाएंगी, ठीक है। जितनी भी कॉल फॉरवर्डिंग होंगी सारी यहाँ पे इरेज हो जाएंगी और आपके डिवाइस में कोई भी कॉल फॉरवर्ड नहीं रहेगी, ठीक है। जितनी भी कॉल फॉरवर्डिंग हुई है सभी यहाँ पे डिलीट या फिर इरेज हो जाएंगी, ठीक है, समझ गए ना। तो दोस्तों अब मैं आपको यहाँ पे लास्ट सेटिंग बताऊंगा जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो आपको डायलिंग पैड में जाएंगे यहाँ पे, फिर थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, फिर सेटिंग वाले ऑप्शन में यहाँ पे जाएंगे, फिर आपने नीचे को स्क्रॉल करना, फिर अदर कॉल सेटिंग्स में जाएंगे, फिर यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है show caller information, show information about the caller when you last talk their important dates and more, ठीक है। ये ऑप्शन आपने ऑन रखना है। इससे क्या होगा, आपने जब लास्ट टाइम किसी से बात की होगी, कई बार क्या होता है आपको ज़रूरत पड़ जाती है कि आपने उस बंदे के साथ बात कब की थी, तो आप यहाँ पे इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं कि आपने कब बात की थी, कौन सी डेट को बात की थी और कॉल रिकॉर्डिंग भी सुन सकते हैं। तो ये ऑप्शन आपने यहाँ से ऑन ही रखना है। तो ये थी आज की सेटिंग्स कॉलिंग के रिलेटेड। मैं आशा करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। सो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।